बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। 1 जनवरी 2022 को है विशेष दिन, भगवान शिव की पूजा का बन रहा है विशेष संयोग। आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। 1 जनवरी 2022 से नए साल का शुभारंभ हो रहा है। साल के पहले ही दिन भगवान शिव की पूजा का विशेष संयोग बनने जा रहा है। इस दिन क्या विशेष है, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। पौराणिक मान्यता के अनुसार हर एक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मासिक शिवरात्रि का व्रत रखा जाता है। पंचांग के अनुसार इस बार 1 जनवरी 2022 शनिवार को पौष मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि है। इस दिन ज्येष्ठा नक्षत्र रहेगा। 1 जनवरी 2022 को पड़ने वाली मासिक शिवरात्रि पौष मास की पहली शिवरात्रि है। मासिक शिवरात्रि का पर्व भगवान शिव को समर्पित है। इस दिन भगवान शिव की विधि पूर्वक पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। पौष मास को भगवान शिव की पूजा के लिए उत्तम माना गया है। मान्यता है कि मासिक शिवरात्रि पर पूजा करने से शिव जी बहुत जल्द प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों की बाधा, संकट और परेशानियों को दूर करते हैं। इस दिन माता पार्वती की पूजा का भी विशेष महत्व है। 1 जनवरी 2022 पंचांग के अनुसार चतुर्दशी तिथि का जो आरंभ है वह 31 दिसंबर को ही शुरू हो जा रहा है और 1 जनवरी को 2022 को आपको रात्रि में दो बजकर सैंतीस मिनट पर चतुर्दशी तिथि का समापन होगा। मासिक शिवरात्रि व्रत का क्या महत्व है आपको आइए बताते हैं। इस दिन व्रत रखने का भी विधान है। शिवभक्त मासिक शिवरात्रि व्रत शुरू करना चाहते हैं, उन्हें पालन इनकी इसकी शुरुआत महाशिवरात्रि के दिन से करनी चाहिए और साल भर मासिक शिवरात्रियों पर उपवास और पूजन कर सकते हैं। मान्यता है कि शिव जी की विशेष कृपा से मासिक शिवरात्रि व्रत रखने वाले के असंभव और कठिन से कठिन काम भी पूरे हो जाते हैं। कहा जाता है कि शिवरात्रि की रात श्रद्धालुओं को जागरण करना चाहिए और आधी रात के वक्त शिव पूजा करनी चाहिए। अविवाहित युवतियां विवाह के लिए मासिक शिवरात्रि व्रत रखती हैं, जबकि विवाहितें शादीशुदा जीवन में शांति के लिए यह व्रत रखती हैं। आप सब यूं ही बने रहें। मिलते हैं अगले वीडियोस के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।